तो गाइज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पर अगर आप नोटपैड पर कुछ लिखना चाहते हो तो वॉइस टाइप के थ्रू कैसे आप बहुत बड़े सेंटेंस को या बहुत बड़े पेजेस को बहुत आसानी से लिख सकते हो। जैसे अगर मैं यहाँ पर टाइप करके लिखूँ this is my YouTube channel तो एक टाइम लग रहा है राइट और अगर मैं यहाँ पर कुछ भी लिख रहा हूँ ऐसे like subscribe like share this video तो एक टाइम टेकन प्रोसेस है। इन केस आप कोई अपना नोटपैड बना रहे हो, कोई भी इस तरीके से तो कैसे वॉइस टाइप का इस्तेमाल करेंगे आप और ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आप विद इन मिनट लिख पाएँगे। बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है विंडोज़ के साथ एच की और यहाँ पर उसके बाद आपको आ जाएगा स्टार्ट Voice typing और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको जस्ट स्टार्ट करना है अपना voice typing. फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए विंडो एच और अब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, जो भी कंटेंट आपको यहाँ पर लिखना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आप लिखना स्टार्ट कर सकते हो। ओके, बस यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आप चाहे तो यहाँ पर क्लिक करिए और जो भी कंटेंट आपको लिखना है स्टार्ट कर सकते हो। सिंपल विंडो एच की आपको प्रेस करना है और स्टार्ट कर देना है। इसको हिंदी, इंग्लिश, जिस भी जैसे भी आप लिखना चाहते हो वैसे आप लिख सकते हो। ओके, थोड़ा सा आराम से आप वॉइस टाइप करवाएंगे तो बहुत आसानी से ये लिखेगा। जैसे देखो सारी चीज़ें यहाँ पर ये लिख लिया, तो थोड़ा सा क्लियर वॉइस होगा तो ऑब्वियसली सारी चीज़ें ये लिखेगा। जैसे अब मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ, hello YouTube family, today we will learn how to voice type in Windows operating system. It will save your time and it added a great value in your time. So ऐसे ही जो भी चीज़ें आप यहाँ पर लिखना चाहते हो लिख सकते हो। Hope you like this video. और थोड़ा सा एक मतलब ट्रिकी लगा मुझे, मुझे भी नहीं पता था, तो अचानक रैंडम ये मेरे सामने आया टाइप करते हुए और ये की प्रेस हुआ, तो मैंने सोचा कि ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a great day.